Hello friends, welcome to my channel green house. और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि गुड़हल के पौधे में इस समय जुलाई के महीने में आप ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग कैसे ले सकते हैं, या फिर अगर इसकी पत्तियां पीली पड़ रही हैं, कलियां गिर रही हैं, तो इस समस्या को गुड़हल के पौधे में आपको कैसे ठीक करना है। इन सारी समस्याओं को ठीक करते हुए गुड़हल के पौधे में अच्छी फ्लावरिंग आपको कैसे लेना है, इसी टॉपिक पर आज का ये हमारा वीडियो है। और इसकी Care हमें कैसे करनी है, क्या-क्या चीज़ों का आपको ध्यान रखना है इस समय गुड़हल के पौधे के ऊपर। अगर आप अच्छी फ्लावरिंग चाहते हैं और चाहते हैं कि आपका गुड़हल का पौधा इस समय हेल्दी और स्वस्थ बना रहे, तो आपको कौन से वो काम है जो इस समय जुलाई के महीने में अपने गुड़हल के पौधे पर करना चाहिए और कौन से वो काम है जो आपको अपने गुड़हल के पौधे पर इस समय जुलाई के महीने में बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखें। इस वीडियो को देखने के बाद आपके पौधे के ऊपर आने वाली सारी की सारी समस्या ठीक हो जाएगी। पत्तों का पीला होना, कलियों का गिरना और फूलों का ना आना, ये सारी की सारी आपके गुड़हल के पौधे की समस्या ठीक होने वाली है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं टिप्स नंबर वन की। गुड़हल के पौधे को आपको इस समय शेड में नहीं रखना है, चाहे कितनी भी बारिश हो रही हो, आपको अपने गुड़हल के पौधे को धूप में ही रखना है। धूप में रखने से आपके गुड़हल के पौधे को दो फायदे मिलने वाले हैं। पहले तो जो बारिश का पानी है उसमें नाइट्रोजन की बहुत अच्छी मात्रा होती है, तो जितनी अच्छी नाइट्रोजन की मात्रा इस समय आपके पौधे को मिलेगी तो बारिश में आपके पौधे की ग्रोथ बढ़ जाएगी, आपका पौधा हेल्दी और हरा भरा हो जाएगा। इसके साथ ही जो बारिश का पानी होता है वो एसिडिक होता है, तो एसिडिक मिट्टी हमारे गुड़हल के पौधे को बहुत पसंद है। तो बारिश का पानी मिलने से इसकी जो मिट्टी है और ज़्यादा उपजाऊ हो जाती है। तो, तो कुछ समस्याएं गुड़हल के पौधे पर अपने आप से ही ठीक हो जाती हैं, पौधा आपका ग्रोथ करने लग जाता है और फ्लावरिंग करने लग जाता है। तो इसीलिए पौधे को आप शेड में ना रखें, तो इसलिए बारिश के पानी में रखना ही गुड़हल के पौधे के लिए फ़ायदेमंद है। टिप्स नंबर टू, आप गुड़हल के पौधे में किसी भी तरीके के घास वगैरह को ना उगने दें। टाइम टाइम पर इसकी सफाई करते रहें, क्योंकि इस समय बारिश का पानी मिलने से घास बहुत तेज़ी से पौधे के अंदर उग कर आता है, तो ये पौधे के अंदर उगने से जो हमारे पौधे की एनर्जी है उसको ले लेता है। टिप्स नंबर थ्री, कभी भी आप गिरते हुए सूखते हुए फूलों को पौधे के पॉट में ना गिरने दें। इनको आप पहले से ही अपने पौधे में से हटा दीजिए, क्योंकि अगर ये आपके पौधे के अंदर इस समय गिरेंगे तो बारिश का पानी भी मिल रहा है पौधे को, पौधा बहुत गीला रहता है तो फंगस लगने के चांसेस बढ़ जाते हैं और हमारा जो पौधा है अनहेल्दी हो जाता है। अगर पौधे को हेल्दी रखना है आपको तो ये जो दो टिप्स मैंने पीछे आपको बताए इनका ध्यान आप ज़रूर रखें। इसके बाद टिप्स नंबर फोर, गुड़हल के पौधे की मिट्टी को आप थोड़ा सा बीच में सूखने ज़रूर दें। अगर एक बारिश के बाद बारिश रुक जाती है तो आप खुद से उसके अंदर कोई भी पानी ना डालें, पहले मिट्टी को हल्का सूखने दें तभी आप उसके अंदर पानी दें, क्योंकि मिट्टी का सूखना बहुत ज़रूरी है। लगातार मिट्टी अगर गीली रहेगी तो आपका पौधा जो है इसकी मिट्टी में फंगस लग जाता है और हमारा अच्छा खासा पौधा इसकी रूट गल जाती है और हमारा पौधा मर जाता है।
टिप्स नंबर फाइव, आप गुड़हल के पौधे की हल्की हल्की टिप प्रूनिंग इस समय कर सकते हैं। अगर आपके पौधे के अंदर कोई ब्रांच है ख़राब हो रही है तो थोड़ी थोड़ी उसकी ऊपर से प्रूनिंग आप कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा प्रूनिंग आपको इस समय नहीं करनी है, यानी कि हार्ड प्रूनिंग आपको अपने गुड़हल के पौधे के अंदर इस समय नहीं करनी है, लेकिन टिप प्रूनिंग आप इसकी कर सकते हैं। टिप प्रूनिंग करने से ज़्यादा नई ब्रांचेस निकल कर आती हैं और बारिश में पौधा अच्छा खासा घना हो जाता है, तो ये काफ़ी अच्छा टाइम है आपके पास गुड़हल के पौधे को घना बनाने के लिए, अगर आपके गुड़हल के पौधे में एक या दो ब्रांचेस है। टिप्स नंबर सिक्स, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इस समय बारिश में आप लंबे टाइम तक कोई भी बारिश का पानी अपने पॉट की मिट्टी में रुकने ना दें। इसके लिए आपकी जो पॉट है उसकी ड्रेनेज अच्छी होनी चाहिए, यानी पानी छेद से बाहर निकलना चाहिए। हमेशा इस चीज़ को आप अपने सभी पौधे में इस समय बारिश में चेक कर लें, क्योंकि बारिश में अगर आपका पौधा ख़राब होता है तो बहुत ज़्यादा पानी रुकने की वजह से ही होता है। बहुत ज़्यादा पानी रुकने से पौधे में नीचे फंगस लग जाता है, रूट गल जाती है, जिसकी वजह से आपका पौधा ख़राब होता है। तो ये सबसे बड़ा कारण होता है। मिट्टी को हमेशा हल्की मॉइस्ट रखें। जब भी बारिश ना हो रही है तो एक्स्ट्रा पानी आप कभी भी ना दें, जैसे कि मैंने आपको पीछे बताया है। अगर बारिश होने के बाद आपके पॉट के अंदर पानी रुक जाता है तो पॉट को थोड़ा सा टेढ़ा करके आप पानी को बाहर निकाल दीजिए, ये सबसे बढ़िया तरीका है। तो मिट्टी अपने आप ही पानी निकलने से सूख जाएगी। लेकिन आप ये गलती बिल्कुल भी ना करें कि बारिश के बाद पॉट के अंदर काफ़ी दिन तक पानी ऐसा का ऐसा ही पड़ा रहे, ऐसा बिल्कुल भी ना होने दें, वरना आपका पौधा खराब होने के चांस बढ़ जाएंगे। इसके साथ ही पानी रुकने से और भी बहुत सारी समस्या पौधे के ऊपर देखने के लिए मिलती है। हमारा पौधा स्ट्रेस में चला जाता है, कलियों का गिरना और पत्तों का पीला होना, ये पानी की वजह से ख़ास तौर पर इस समय बारिश के टाइम ये समस्या हमारे पौधे के अंदर देखने के लिए मिलती है, जो कि पानी की वजह से ही होती है। लोगों को लगता है कि न्यूट्रिशन की कमी है, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पानी अगर बहुत ज़्यादा पौधे में रुक रहा है तो पत्तियाँ पीली पड़नी शुरू हो जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अगर आपकी मिट्टी में पानी बहुत ज़्यादा है तो जो जड़ें हैं वो अच्छे से आयरन को एब्जॉर्व करके ऊपर तक पौधे को नहीं पहुंचा पाती हैं, तो पौधे में ऊपर पत्तियों में आयरन की कमी बनी रहती है, जिसकी वजह से आपके पौधे की जो पत्तियां हैं वो पीली पड़नी शुरू हो जाती है। तो ये जो बारिश में पत्तों का पीला होना है ये एक नॉर्मल सा प्रोसेस है पौधे के लिए। इसको देखकर आपको बहुत ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपके पौधे में न्यूट्रिशन की कमी होने की वजह से ये समस्या आ रही है। बहुत ज़्यादा पौधों को पानी मिलने से भी पत्ते, लगभग आप देखेंगे कि आपके गार्डन में जितने भी पौधे हैं उन सब की पत्तियाँ आपको कुछ पीली पड़ती हुई दिखाई देती है। तो बारिश में ये समस्या देखने के लिए मिलती है, तो आपको बहुत ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। टेम्परेचर कभी बहुत ज़्यादा होना या फिर कभी बारिश होना, इसकी वजह से कलियां आपके पौधे की गिर सकती हैं, ये भी समस्या कलियों के गिरने का कारण होता है। तो फ्रेंड्स, सीज़न में चेंज हमारे पौधे के पत्तों के पीले होने और कलियों के गिरने का भी कारण हो सकता है। इस समय बारिश में जो सबसे बड़ी समस्या हमारे गुड़हल के पौधे के ऊपर आती है वो होती है मिलीबग का लगना, क्योंकि मॉइस्चर बहुत ज़्यादा होने से मिलीबग बहुत ही आसानी से, ये जो सफ़ेद रंग के कीड़े चिपचिपे होते हैं इनको हम मिलीबग कहते हैं, ये बहुत आसानी से आकर गुड़हल के पौधे के ऊपर लग जाती है। इसके अलावा एफिड्स भी बहुत सारे आकर पौधे के ऊपर लगने लग जाते हैं, तो इनको ठीक करना बहुत ज़रूरी है, वरना ये धीरे धीरे हमारे पौधे की कलियों को ख़राब कर देते हैं। और जैसे ही मिलीबग लगने शुरू होते हैं तो बहुत सारी चींटियाँ भी आकर पौधे के ऊपर लगनी शुरू हो जाती है।
तो इसके लिए जो सबसे सरल उपाय है वो है बेकिंग सोडा। मैं ज़्यादातर बेकिंग सोडा का इस्तेमाल करती हूँ। पहली स्प्रे में ही 99% जो मिली बग है वो एकदम से ही ख़त्म हो जाते हैं और एफिड्स पर भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट है का। बस इसको इस्तेमाल करने का सही तरीका आपको पता होना चाहिए। इसका स्प्रे आप हमेशा शाम के टाइम करें और मात्रा का विशेष रूप से ध्यान दें। आप बहुत ज़्यादा मात्रा में बेकिंग सोडा का स्प्रे करने से कभी-कभी पत्तियां जल जाती हैं, तो हमेशा एक चौथाई चम्मच एक लीटर पानी में घोलकर आप शाम के टाइम इसका स्प्रे करें। जब भी आप पहली बार कोई चीज़ इस्तेमाल करते हैं, चाहे मैं आपको बता रही हूँ या फिर कहीं और आपने देखा है, तो आप बिल्कुल सीधे एक्सपेरिमेंट कभी भी अपने पौधे के ऊपर ना करें। पहले चेक करें चीज़ों को, फिर अपने पौधे के ऊपर आप इसका इस्तेमाल करें। एक साथ सारे के सारे पौधे के ऊपर इनका आप इस्तेमाल कभी भी ना करें। ये जो स्प्रे है वो कमाल का रिजल्ट दिखाता है मिलीबग के ऊपर। जैसे ही मैं इसका स्प्रे करूँगी तो ये एकदम से पौधे को छोड़ना शुरू कर देते हैं और बेकिंग सोडा का अगर इनके ऊपर हम स्प्रे करते हैं तो ये उसी समय मर जाते हैं ये कीड़े। ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये पौधे को छोड़ रहे हैं, स्प्रे करने से ये पौधे उसी समय ख़त्म हो जाते हैं। अगर धूप हो रही हो तो पौधे को आप पहले छाँव में रख लीजिए, फिर इसका स्प्रे करें। कोशिश आप यही करें कि इसका स्प्रे आप शाम के टाइम करें या सुबह के टाइम करें जब धूप ना निकली हो। इसके मात्र एक बार स्प्रे से ही सारे के सारे मिलीबग या फिर एफिड्स आपके पौधे के ऊपर से ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन अगर आपको लगता है कि अभी भी ये पौधे के ऊपर लगे हुए हैं तो आप दोबारा से अगले दिन इसका स्प्रे कर सकते हैं। इसको स्प्रे करने के बाद कुछ दिनों तक ये जो मिलीबग हैं कीड़े आपके पौधे को बिल्कुल भी परेशान नहीं करेंगे। स्प्रे करने के लिए आप किसी स्प्रे बॉटल का इस्तेमाल करें। स्प्रे बॉटल का इस्तेमाल करने से जो धार है वो काफ़ी तेज़ कीड़ों के ऊपर पड़ती है, तो कीड़े तुरंत से पौधे से गायब होना शुरू हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि स्प्रे करने के बाद सारे के सारे जो कीड़े हैं वो गिर गए हैं, ये मिट्टी के अंदर गिर गए हैं। मिट्टी के अंदर गिरने से आपको इसको हटाने की ज़रूरत नहीं है, पौधे को इससे काफ़ी अच्छी मात्रा में नाइट्रोजन मिल जाएगी। तो इसीलिए इन कीड़ों को पौधे की मिट्टी से हटाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। स्प्रे करने के बाद आप देख सकते हैं कि हमारा पौधा अब काफ़ी खुश दिखाई दे रहा है और कुछ दिन तक ये कीड़े हमारे पौधे को बिल्कुल भी परेशान नहीं करेंगे। अब बात करते हैं हम fertilizer की, खाद की, कि वो कौन सा खाद है जिसको देकर आप अपने पौधे की सारी की सारी समस्या को ठीक कर सकते हैं। अगर फूल नहीं आ रहे हैं, कलियां गिर रही हैं और पत्ते पीले पड़ रहे हैं, तो आज की इस वीडियो में जो खाद मैं आपको बताने जा रही हूँ वो एक Homemade fertilizer है और उसको आप बहुत ही आसानी से घर पर बना सकते हैं और इसको देने से आपके पौधे की सारी की सारी समस्या ठीक हो जाएगी और आपका गुड़हल फूलों से भर जाएगा। इसके लिए आपको लेना है अपने किचन से कुछ सब्जियों के छिलके, जिसमें मैंने लिया है केले के छिलके, प्याज के छिलके और मैंने अंडे के छिलके को भी इस समय इसमें लिया है, क्योंकि कैल्शियम की कमी होने से भी इस समय जो गुड़हल की कलियां हैं वो गिरनी शुरू हो जाती है। इसीलिए यहाँ मैंने अंडे के छिलके का इस्तेमाल किया है। अगर आप अंडे का छिलका नहीं लेना चाहते हैं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पे लिया है कुछ आलू के छिलके। यहाँ पर जो आलू के छिलके मैंने लिए हैं वो कच्चे आलू के छिलके हैं, मैंने सुखाए नहीं इसको, लेकिन जो केले के छिलके मैंने लिए हैं उसको मैं सुखाकर इस्तेमाल कर रही हूँ। जो अंडे के छिलके आप लेंगे इनको आप अच्छे से हाथ से तोड़ लीजिए, छोटे टुकड़े आप इसके बना लीजिए। केले के छिलकों को आप सुखाकर इस्तेमाल करें। केले के छिलके को सुखाने से दो फ़ायदे होते हैं। एक तो जो पोटाशियम केले के छिलके में पाई जाती है उसकी मात्रा आपके पौधे को ज़्यादा मिलती है, यानी कि जो सूखे छिलके हैं केले के उसमें पोटाशियम की मात्रा अच्छी होती है कच्चे केले के बजाय। और कच्चे केले को अगर आप डालते हैं तो उसमें मिठास बहुत ज़्यादा होता है, तो चींटियाँ लगने के चांसेस हमारे पौधे के अंदर बढ़ जाती हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने तीन छिलके लिए हैं, केले के छिलके, प्याज के छिलके और आलू के छिलके। और इसके साथ अंडे के छिलके के साथ मैंने एक चम्मच चाय की पत्ती इसके अंदर डाला है। पाँच ग्लास पानी इसके अंदर डाल करके आपको इसको कम से कम पंद्रह मिनट उबालना है। पंद्रह मिनट अच्छे से उबालने के बाद आप इसको ठंडा कर लीजिए। जब आपका ये fertilizer ठंडा हो जाए तो इसको आप छान लीजिए। छानने के बाद अब हम यहाँ पर इसको डाइल्यूट करेंगे। डाइल्यूट करने के लिए जितनी मात्रा आपने इन सारी चीज़ों को उबालते समय पानी का लिया था उतनी ही मात्रा आपको यहाँ पर पानी का लेना है। हमने पाँच ग्लास लिया था तो इसको हम डाइल्यूट करते समय और पाँच ग्लास पानी का इस्तेमाल करेंगे। जिन छिलकों का मैंने इस्तेमाल किया था वहाँ पर तीन से चार केले के छिलके, तीन से चार प्याज के छिलके और तीन से चार आलू के छिलके और तीन से चार अंडे के छिलके थे। तो अभी हमारा लिक्विड fertilizer तैयार हो चुका है। पाँच ग्लास पानी डालकर हमने इसको डाइल्यूट कर लिया है। अब ये रेडी है हमारे पौधे में डालने के लिए। अभी इसको डालने का सही तरीका क्या है, इसको आप हमेशा शाम के टाइम अपने पौधे की मिट्टी में डालें और आप जब भी इसको अपने पौधे की मिट्टी में डालेंगे तो आपके पौधे की मिट्टी गीली बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, यानी बारिश हो रही है उस बीच में आपको ये लिक्विड fertilizer नहीं देना है। आपको इसको तब देना है जब आपके पौधे की मिट्टी हल्की मॉइश हो, ना बहुत ज़्यादा सूखी हो और ना ही बहुत ज़्यादा गीली हो। ऐसी मिट्टी में आपको इस लिक्विड fertilizer को देना है। fertilizer की मात्रा आप उतनी रखें जितने से नीचे तक आपके पौधे की जो मिट्टी है वो अच्छे से गीली हो जाए, यानी fertilizer अच्छे से जड़ों को मिल जाए, उतनी मात्रा आपको देना है। पॉट के साइज़ के हिसाब से आप इसकी मात्रा कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये जो fertilizer मैंने बनाया था इसको लगभग मैंने चार पौधों में डाल दिया है। इस fertilizer को आप 10 दिन में एक बार अपने गुड़हल के पौधे में डालें, आपके गुड़हल के पौधे में कोई भी समस्या नहीं आएगी, क्योंकि जो भी fertilizer हमने बनाया है इसके अंदर आपको सारी की सारी चीज़ें मिल जाएंगी। नाइट्रोजन, पोटाशियम, फास्फोरस के अलावा आपको मैग्नीशियम, आयरन के अलावा और भी बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स और कैल्शियम अच्छी मात्रा में मिलेगा। तो आपके पौधे में फूलों की कमी कभी भी नहीं आएगी। पत्तों का पीला होना और कलियों का गिरना अगर न्यूट्रिशन की कमी की वजह से हो रहा है तो ये समस्या आपके पौधे में देखने के लिए नहीं मिलेगी। फ्रेंड्स, जो fertilizer हमने बनाया था छानने के बाद जो बच जाएगा उसको आपको फेंकने की ज़रूरत नहीं है। इसको आप अच्छे से धूप में सुखा लीजिए। धूप में सुखाने के बाद इसको आप मिक्सचर में अच्छे से पीस करके एक पाउडर बना लीजिए और इस पाउडर का इस्तेमाल भी आप अपने पौधे की जड़ों में सीधे मिट्टी में करेंगे तो इससे भी आपके पौधे को बहुत बढ़िया फ़ायदा मिलेगा। ये भी एक बहुत ही बढ़िया fertilizer का काम करेगा। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.